Welcome back to my channel friend. कैसे हो आप? I hope सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज हम बात करेंगे गुलाब के पौधे के बारे में। गुलाब पे ज़्यादा से ज़्यादा फूल कैसे पाए और उसकी केयर कैसे करें। तो उससे पहले देख लेते हैं फ्रेंड कि मेरे गार्डन में कौन कौन से फूल आज ब्लूमिंग पे है। तो वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड, आप मेरे चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा। तो देखिए फ्रेंड, ये है पिंक कलर का टिकोमा जो आज बहुत ही खिला है। और उसके बाद ये देखिए गुड़हल में कितने सारे फूल आने लगे हैं। और ये है गुलाब का पौधा जिसके बारे में मैं आपसे शेयर करूंगी। ये देखिए ऑरेंज कलर का गुलाब है, बहुत ही खूबसूरत है देखिए। और न्यू न्यू ग्रोथ भी आई हुई है। तो मैं आपको इसका सीक्रेट भी बताऊंगी। उससे पहले हम देखेंगे कि गार्डन में कौन कौन से फूल आज खिले हुए हैं। तो एक झलक देख लेते हैं। ये देखिए मेरी वाइट गुलाब की बेल है, आज भी खिले हुए हैं और न्यू न्यू शूट भी निकले हुए हैं। ये देखिए बंच में इसमें फ्लावर आते हैं। आज भी चार पांच फ्लावर खिले हुए हैं एक साथ। उसके बाद जेट्रोपा में तो रोजाना ही फूल खिलते रहते हैं। ये देखिए वाइट गुड़हल, ये भी बहुत सारे फूल खिले हुए हैं और बहुत सारी कलियां भी है। ये ट्रिपल लेयर वाला गुड़हल है रेड कलर का, ये भी रोज ही खिलता रहता है। बहुत बड़ा साइज है इसका। और ये देखिए छुपे हुए हैं ये पर्पल कलर के गुड़हल के फूल, दो या तीन फूल लगे हैं आज, बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं ये भी। और ये देखिए टेक्सास में भी फ्लावरिंग हो रही है बहुत अच्छे से, बहुत खूबसूरत लगता है ये भी फूल आने पे। और ये टिकोमा तो बहुत ही ब्लूमिंग पे है, बहुत सारी कलियां आई है, ढेरों कलियां है इसमें। मैंने एक दो बार इसकी कटाई छटाई वगैरह की थी, बहुत बढ़ रहा था। तो अभी देखिए इसमें बहुत सारी कलियां भी आई हुई है और फूल भी आए हैं, आज खिले हैं फूल, इसलिए मैंने अभी इसी रहने दिया, कटाई नहीं की है इसकी। तो हम आप बात करेंगे फ्रेंड गुलाब के पौधे की। तो गुलाब के पौधे में हमें क्या देना चाहिए, कौन सा फर्टिलाइज़र देना चाहिए ताकि हमारे पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा कलियां बने और ज़्यादा से ज़्यादा फूल आए। तो देखिए ये है चाय पत्ती जो हम घर में यूज करते हैं फ्रेंड, वही चाय पत्ती आप हर रोज़ अपने गुलाब के पौधे में डाल लिया करिए, उससे बेहतर खाद कोई नहीं हो सकता। ये देखिए मेरा पौधा कितना हरा भरा और घना हो गया है और आप देख सकते हो कितनी सारी कलियां बनी हुई है, इसमें बहुत सारी कलियां बनी हुई है और एक फूल खिल रहा है, पूरी तरह नहीं खिला। ये देख सकते हो एक दो तीन चार पाँच छः कितनी सारी कलियां बनी हुई है और पीछे की साइड से एक नया सूट भी निकला है, उसमें भी बहुत सारी कलियां बनी हुई है। तो इस तरह से आप घरेलू उपाय से अगर यूज करते हो अपने पौधों में तो आपके गुलाब पे भी ढेर सारी कलियां बनेंगी और ढेर सारे फूल खिलेंगे। तो आप भी ऐसे ही अपने घर में निकलने वाली चाय पत्ती बिना सुखाए भी आप डाल सकते हो या फिर सुखाए हुए भी आप उसमें डाल सकते हो। ये देखिए न्यू शूट निकली है और कितना अच्छा पौधा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और ये ऑरेंज कलर का है, हाइब्रिड का है गुलाब रोज। तो इसमें आप भी इसी तरह से डाल सकते हो। और उसके बाद बात करेंगे तो थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट और एन पी के दाने भी आप पंद्रह या बीस दिन में इसमें डाल लिया करें ताकि आपको और अच्छा रिजल्ट मिल सके।